My dear friends, my dear student, uh, today we will discuss about iron deficiency anemia. आज हम Iron Deficiency Anemia के बारे में सीखेंगे। जैसा कि नाम से पता चलता है, Iron Deficiency Anemia, आयरन की डेफिशिएंसी के कारण जो Anemia होता है उसे Iron Deficiency Anemia कहा, कहा जाता है। आयरन की डेफिशिएंसी होने से क्या होता है, हीमोग्लोबिन का कॉन्सेंट्रेशन कम होता है, हीमोग्लोबिन प्रॉपरली नहीं बन पाता और कम मात्रा में बनता है, और जिससे कि रेड सेल का प्रोडक्शन भी कम हो जाता है। तो आयरन की कमी के कारण हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है, रेड सेल का नंबर कम हो जाता है, जिसके के कारण Anemia होने लगता है। इसे ही Iron Deficiency Anemia कहा जाता है। अब Iron Deficiency Anemia की क्या कारण हो सकते हैं, तो हम इसे थ्री ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। पहला रीज़न ये हो सकता है कि किसी कारण से ब्लड लॉस हो रहा हो तो Iron Deficiency Anemia हो जाएगा। बहुत सारे कारण हो सकते हैं। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि बॉडी की आयरन रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई हो, जिससे कि आयरन की कमी हो रही हो। और तीसरा ब्रॉड रीज़न ये हो सकता है कि हम ऐसा डाइट ले रहे हैं या पेशेंट ऐसा डाइट ले रहा है जिसमें आयरन की बहुत मात्रा बहुत कम है, मींस इनएडिक्वेट डाइटरी इनटेक। ऐसा फूड ले रहा है पेशेंट जिसमें आयरन की मात्रा बहुत कम है। इन सभी कारणों से Iron Deficiency Anemia हो जाता है। एक रीज़न और हो सकता है, ऐसी कुछ परिस्थितियां निर्मित हो गई हैं जिनके की कारण आयरन का एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, ये भी एक कारण हो सकता है। तो हमने पहला ब्रॉड कैटेगरी देखा था इंक्रीज ब्लड लॉस। ऐसे बहुत से कारण जिनमें ब्लड लॉस बढ़ जाता है वहाँ पर Iron Deficiency Anemia हो जाता है, जैसे कि excessive uterine bleeding due to excessive menstruation, ठीक है, ये हो सकता है। दूसरा पोस्ट मेनोपोजल यूट्राइन ब्लीडिंग, ऐसे ही गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ब्लीडिंग के कारण भी हो सकता है, जैसे कि peptic ulcer, duodenal ulcer, haemorrhoids, chronic hookworm infestation, cancer, cancer of the stomach and large intestine, oesophageal varices, hiatus hernia. बहुत लंबे समय से कोई व्यक्ति अगर एस्पिरिन ले रहा है या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस है या फिर डायवर्टिकुलोसिस है, तो ये बहुत से कारण होते हैं जिनमें कि आयरन लॉस बढ़ जाता है। और भी कारण होते हैं जैसे कि नाक से ब्लीडिंग होना, कफ में ब्लड आना जिसे कि हेमोप्टेसिस कहा जाता है, या फिर यूरिन में ब्लड का आना, हेमेचूरिया। तो ये सब कारण होते हैं इंक्रीज ब्लड लॉस के, जिनके के कारण Iron Deficiency Anemia हो सकता है। ऐसी कुछ कंडीशन होती है जहाँ पर आयरन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, वहाँ पर Iron Deficiency Anemia हो जाता है, जैसे कि प्रेगनेंसी है, लैक्टेशन है और अर्ली अर्ली इन्फेंसी है, चाइल्डहुड है, यहाँ पर क्या है आयरन का रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ जाता है। तो ये सब कारण होते हैं Iron Deficiency Anemia के, जहाँ पर कि आयरन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, लेकिन बॉडी को उतना आयरन मिल नहीं पाता, इसलिए उसे Iron Deficiency Anemia हो जाता है। एक और रीज़न अभी हमने डिस्कस किया था, इनएडिक्वेट डाइटरी इनटेक, कि पेशेंट ऐसा आयरन डेफिशिएंसी का पेशेंट है, वो ऐसा फूड ले रहा है या कोई व्यक्ति ऐसा फूड ले रहा है जिसमें आयरन की मात्रा बहुत कम है, तो उसे भी Iron Deficiency Anemia हो जाता है। जैसे कि जो पुअर सोशियो इकोनॉमिक क्लास के लोग होते हैं उन्हें इतना बैलेंस डाइट नहीं मिल पाता है, ठीक है। और भी कारण होते हैं जैसे बुढ़ापा है या फिर इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज स्टेट है, इन सभी में क्या है उसे Iron Deficiency Anemia हो जाता है। एक और ब्रॉड कैटेगरी है, एक और रीज़न है कि decrease absorption of the iron. कोई व्यक्ति फूड तो ऐसा ले रहा है उसमें आयरन है, लेकिन उसका प्रॉपर एब्जॉर्प्शन नहीं हो पा रहा है, तो ये भी एक प्रमुख कारण होता है Iron Deficiency Anemia में। और ऐसी स्थितियाँ कब निर्मित होती हैं, जैसे कि पार्शियल और टोटल गैस्ट्रेक्टोमी, एक्लोरहाइड्रिया और intestinal malabsorption, as this is commonly seen in coeliac disease. तो ये सब रीज़न होते हैं डिक्रीज एब्जॉर्प्शन के, और डिक्रीज आयरन एब्जॉर्प्शन के कारण क्या होता है, Iron Deficiency Anemia हो जाता है। अब हम आगे चलते हैं clinical features. Iron deficiency anaemia का जो पेशेंट होता है उसके क्लिनिकल फीचर क्या होते हैं। जैसा कि हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है, आयरन डेफिशिएंसी कोई भी Anemia होता है उसके बहुत सारे साइन सिम्टम होते हैं, जैसे कि थकान रहना, मन नहीं लगना, हमेशा फटीग रहना, वीकनेस हमेशा महसूस करते रहना, तो ये सब हेडेक होना, डिजीनेस होना, ये सब Anemia के सिम्टम हैं। अब हम यहाँ पर Iron Deficiency Anemia के कुछ क्लिनिकल फीचर पढ़ेंगे। तो Iron Deficiency Anemia के कुछ फीचर होते हैं, जैसे कि Iron Deficiency Anemia में पहले Anemia हो जाता है, तो वो Anemia कैसे देखेंगे, पर्ली वाइट स्क्लेरा दिखती है और माइल्ड स्प्लीनोमेगाली भी हो जाती है। और Iron Deficiency Anemia में एपिथेलियल टिश्यू चेंजेस काफ़ी दिखते हैं, जैसे कि koilonychia, koilonychia means spoon shaped needle दिखते हैं, नेल्स दिखते हैं, स्पून शेप्ड नेल हो जाते हैं, ब्रिटल नेल्स हो जाते हैं, एट्रोफिक ग्लोसाइटिस हो जाती है, देखिए एट्रोफिक ग्लोसाइटिस है, एंगुलर स्टोमेटाइटिस, ये एंगुलर स्टोमेटाइटिस है, ये लिप्स के जंक्शन पे एक इन्फ्लामेशन जैसा होने लगता है।
ओके, कट से जाते हैं, इसे एंगुलर स्टोमेटाइटिस कहते हैं। ल्यूकोप्लेकिया हो जाता है। और जो Iron Deficiency Anemia का पेशेंट होता है उसमें एबनॉर्मल ईटिंग हैबिट्स डेवलप हो जाती हैं, जैसे कि पाइका बोला जाता है, pica, a hunger for strange substances like paper, ice और डर्ट। एबनॉर्मल ईटिंग हैबिट्स, मिट्टी खाने लगता है वो, पेपर खाने लगता है। बच्चे होते हैं Iron Deficiency Anemia के, वो दीवार खुरच खुरच के खाने लगते हैं। तो हमेशा कभी भी आपको कुछ ऐसे बच्चे दिखें जो क्ले खा रहे हैं, चौक खा रहे हैं, मिट्टी खा रहे हैं या दीवार खुरच के खा रहे हैं, तो आप समझ जाइए उसे Iron Deficiency Anemia हो है और उसे आप उस तरह से ट्रीट करिएगा। अब हम लैब इन्वेस्टिगेशंस के बारे में पढ़ेंगे कि Iron Deficiency Anemia के लैब इन्वेस्टिगेशंस क्या हैं। तो प्रीवियस लेक्चर आप ज़रूर सुनिएगा, उससे आपको काफ़ी बेसिक नॉलेज मिल जाएगी। जो Iron Deficiency Anemia का पेशेंट होता है उसमें जो आरबीसी होते हैं वो माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक होते हैं, मतलब उसमें जो रेड ब्लड सेल इंडाइसेस होते हैं ना, एमसीएच, एमसीएचसी वो एंड एमसीवी, वो सब घट जाते हैं। तो एमसीवी के घटने से क्या होता है, माइक्रोसाइटिक सेल्स हो जाती हैं और एमसीएच, एमसीएचसी के घटने से हाइपोक्रोमिक सेल्स हो जाती है। तो जो Iron Deficiency Anemia का पेशेंट होता है उसके आरबीसी माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक हो जाते हैं। और जब हम उसका मैरो देखते हैं, मैरो एग्जामिनेशन करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, micro normoblastic type of marrow दिखती है, जबकि नॉर्मली कौन सी होती है, नॉर्मोब्लास्टिक टाइप की होती है। और Iron Deficiency Anemia के पेशेंट में जो मैरो आयरन स्टेटस होता है वो घट जाता है। ये एक बहुत ही अच्छी स्लाइड है। यहाँ पर आप देखिए पेरिफेरल ब्लड स्मीयर एग्जामिनेशन का फोटोग्राफ है, जहाँ पर माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक रेड सेल हैं, है ना, जहाँ पर एनाइसोसाइटोसिस भी दिख रही है और माइल्ड टू मॉडरेट पोइक्लोसाइटोसिस भी दिख रही है। अभी एनाइसोसाइटोसिस, पोइक्लोसाइटोसिस क्या होती है, इसके लिए आप प्रीवियस लेक्चर ज़रूर रिफर कीजिएगा। और यहाँ पर माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक रेड सेल भी दिख रही हैं, मॉडरेट टाइप ऑफ, तो इस इसे जानने के लिए भी आप प्रीवियस लेक्चर देखिएगा। और यहाँ पर बोन मैरो का भी फाइंडिंग दिख रही है। बोन मैरो में आपको ये देखिए bone marrow, bone marrow findings दिख रही हैं। यहाँ पे माइक्रो नॉर्मोब्लास्ट दिख रहे हैं और माइलोइड सेल्स दिख रही हैं। ओके, तो ये आप ज़रूर देखिएगा, इससे आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी Iron Deficiency Anemia के बारे में। स्पेशली जो पेरिफेरल ब्लड स्मीयर एग्जामिनेशन होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें कि आपको जो Iron Deficiency Anemia में जो रेड सेल मिलेंगी वो सब माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक वैरायटी की मिलेंगी, और जहाँ पर एनाइसोसाइटोसिस भी मिलेगी और पोइक्लोसाइटोसिस मिलेगी। जितना सीवियर Iron Deficiency Anemia होगा उतना ही सीवियर एनाइसोपोइक्लोसाइटोसिस होगी। So thank you so much. Next lecture में हम डिस्कस करेंगे Iron Deficiency Anemia के ट्रीटमेंट के बारे में। Thank you so much.